Uh, so hello everyone, I am Sandeep Vishwakarma and welcome back to my YouTube channel Set Time Bound Goal. आज मैं जिस विषय पर बात करने वाला हूं ये बहुत ही ज्यादा आवश्यक है आपके लिए भी और हमारे लिए भी। आज का हमारा विषय है Scholarship, क्योंकि आज मैं आपसे एक निवेदन करने वाला हूं, आपके लिए आपको इसमें सपोर्ट करना होगा और सहयोग करना होगा। अगर गाइज हम Scholarship की बात करें तो सेंट्रल Government की जो Scholarship है, एनएसपी वाली जो Scholarship है, उसकी last Date 30 तक है, ठीक है, 30 नवंबर तक आप भर सकते हैं। लेकिन जो यूपी Government वाली Scholarship है उसकी last Date 7 नवंबर तक ही थी, मतलब उसकी last Date जा चुकी है। तो बताओ इसमें बच्चों की क्या गलती है? जिन बच्चों का एडमिशन अभी हुआ है या अभी हुआ ही नहीं है, AKTU का फोर्थ राउंड का रिजल्ट कल आया था और उनका एडमिशन कब होगा? 9 से 11 के बीच में होगा, होगा सॉरी आ, आ, उनका फिजिकल रिपोर्टिंग के बाद उनका एडमिशन होगा, ठीक है। तो जब इनका एडमिशन ही नहीं हुआ है तो भरेगा कौन फॉर्म भाई? फर्स्ट ईयर वाले अभी आए ही नहीं, फर्स्ट ईयर वालों का अभी एडमिशन ही नहीं हुआ और एडमिशन का फॉर्म बंद कर दिया गया है। सबको पता है कि एनएसपी जनरली माइनॉरिटीज के लिए होता है, तो हम लोग कहां जाएंगे भाई? जो मेजोरिटी में बच्चे हैं, जो नॉन मुस्लिम या अदर हैं, जैसे जैन और जो क्रिश्चियंस एंड सिख्स हैं, उनका तो चलो अभी भी ठीक है कि वो एक Scholarship ले सकते हैं, पर वो बच्चे जो हिंदू हैं उनका क्या होगा? जो एससी वाले हैं भाई, इनका एक लाख एक लाख दस हजार Scholarship आता है यूपी Government की तरफ से, उनकी Scholarship कहाँ जाएगी भाई? ये लोग, बहुत सारे बच्चे तो इस Scholarship के भरोसे बीटेक में एडमिशन लेते हैं। एक लाख पचास हजार कॉलेज की फीस है, तो एससी बच्चे सोचते हैं कि एक लाख दस हजार हमारी वापस आ जाएगी, और यहाँ पे तो एडमिशन से पहले ही यूपी, यूपी Government ने डेट ही बंद कर दी। क्या मतलब है? डेट बढ़ना चाहिए। हमारा रिक्वेस्ट है आप सबसे, एंड आपको ये सपोर्ट करना ही होगा। आप चलिए वेबसाइट पर, I am just going to show you here. ये मजाक की बात नहीं है, it's very important for you, for me and for everyone कि भाई हक है तुम्हारा। देखो मैं ट्विटर पर इसे ट्वीट करने वाला हूं and this is my ID, ठीक है। आप ट्विटर पर मुझे फॉलो करके, ट्विटर पर मुझे फॉलो करके इस ट्वीट को ट्रेंड कराना होगा आपको। पहले मैं आपको सारी कहानी दिखाता हूं, आपको लगे कि हाँ संदीप भैया हमारे सपोर्ट में है, तो तुम भी इसको सपोर्ट करो, क्योंकि बात पैसों की है और इतने पैसे, मतलब इतना कि तुम अगली बार अपना खुद का फीस इससे दे सकते हो। मैं तुम्हें दिखाता हूं UP scholarship पे चल के, इन्होंने डेट नहीं बढ़ाई है, last Date 7 तारीख तक का था, ठीक है। I am just going to show you.
यहाँ पे अगर तुम देखो तो जो रजिस्ट्रेशन की जो रजिस्ट्रेशन की last Date है वो सात तारीख तक है और कॉलेज में जमा करने की last Date दस तारीख तक है। लेकिन अगर ये नहीं बढ़ा तो तुम कैसे फॉर्म भरोगे? जिन बच्चों का फर्स्ट फर्स्ट ईयर में एडमिशन हुआ है उनका फॉर्म कैसे भरा जाएगा? अभी तो उनका एडमिशन भी नहीं हुआ। क्या भाई यूपी के जो मेजोरिटी वाले स्टूडेंट हैं वो स्टूडेंट नहीं है? क्या उन्हें Scholarship का हक नहीं है? या फिर आप उनके Scholarship के साथ क्या करना चाहते हो? मुझे समझ में नहीं आ रहा है। अभी एडमिशन लेने में लेट कौन किया? एडमिशन लेने में देरी किया है AKTU ने, एचबीटीयू देरी कर रहा है, ट्रिपल एमयूटी देरी कर रहा है। बच्चों की क्या गलती है? बच्चे तो तैयार बैठे थे एग्जाम देने के बाद से कि भैया आप एडमिशन लो, लेकिन इन लोगों से नहीं हो रहा है टाइमली, तो आप इसका सजा बच्चों को क्यों दे रहे हो भाई? बच्चों ने क्या गलती किया है? बच्चों को Scholarship की नीड है, you have to support them, but what are you doing here? आप लोग अभी बच्चे एडमिशन नहीं लिए हैं उससे पहले ही आपने बंद कर दिया। आपसे निवेदन है, हम सभी छात्रगण का निवेदन है यूपी सरकार से कि आप लोग Scholarship का फॉर्म बढ़ाएँ, अंतिम तिथि को इसे बढ़ाएँ, ताकि मेरे सारे भाई, हम सारे छात्र Scholarship के फॉर्म को फिलअप कर सकें। तो we all are requested to you, please increase the date of scholarship. और मेरे सारे भाइयों से है, ये लड़ाई तुम्हारी है, Scholarship तुम्हें चाहिए तो ट्रेंड तुम्हें ही करना पड़ेगा। इसे शेयर करो, इतना तुम्हें शेयर करना है कि यूपी Government के कानों तक, समाज कल्याण विभाग के कानों तक ये आवाज पहुँचे, AKTU तक आवाज पहुँचे, उसे भी लगे बहुत बच्चों का लॉस हो रहा है। AKTU पर, इस Scholarship पर तुम्हारा अधिकार है, Scholarship तुम्हारे लिए है और तुम्हें मिलना चाहिए, तो डेट इन्हें बढ़ाना होगा। इसका कोई मतलब ही नहीं बनता कि बच्चा आया नहीं और आपने Scholarship की डेट बंद कर दी। आप क्या चाहते हैं? इसका मतलब तो साफ यही हुआ कि आप चाहते ही नहीं है कि सारे बच्चों को Scholarship दिया जाए, या फिर आप लोगों ने शिक्षा के लिए फंड ही नहीं निकाला हो। आपका हर इसमें बच्चों का कोई गलती नहीं है, हम सभी छात्रों का कोई गलती नहीं है, गलती सिर्फ और सिर्फ किनकी है? एडमिशन लेने वालों की है। एडमिशन लेने वालों ने लेट करा है, उन्होंने अभी तक अपना एडमिशन प्रक्रिया समाप्त नहीं की रहा करा है। So we are requested to all of you, please increase the date of scholarship to all, ताकि सारे के सारे बच्चे Scholarship फॉर्म को फिलअप करके और उसे जमा कर पाए। कम से कम एक से दो हफ्ते की मोहलत उन्हें मिलनी चाहिए।
हम सबका बस यही निवेदन है, हम सारे छात्र आपके लिए बहुत आभारी रहेंगे। So please accept our request and consider it and increase the date of scholarship. Okay guys, so I am requested to all of you, और मेरा बस यही Government से अपील है कि ये काम जरूर करे और आप लोग को उनके कानों तक आवाज पहुंचाना है। मैंने आवाज दे दिया है, आवाज पहुंचाने का काम आपका है। So I am requesting, I am request to all of you, please इसको जितना शेयर कर सकते हैं करिए, ट्विटर को जितना ट्रेंड करा सकते हैं करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।